सो, आज मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी बताने वाला हूँ, कैसे एक प्रोफेशनल बॉलरूम डांसर ने stock market से दो मिलियन डॉलर्स कमाए। सो मिड नाइनटीन फिफ्टीज़ में एक Hungarian dancer Nicholas Darvas United States में रहते थे। उनके पास Finance या stock market से रिलेटेड कोई प्रायर एक्सपीरियंस नहीं था, बल्कि उन्होंने अपनी investment journey accidentally start की। एक बार जब वो अपना डांस परफॉर्मेंस टोरंटो कनाडा में दे रहे थे, तब उन्हें अपनी पेमेंट फ़ीस के जगह शेयर्स में मिली और वहाँ से शुरू हुई उनकी investment journey. उन्होंने stock market में अपने दोस्त और ब्रोकर से टिप्स लेके बहुत पैसे गंवाए और फिर उन्होंने फाइनली डिसाइड किया कि उन्हें खुद को एजुकेट करना पड़ेगा और इसलिए उन्होंने कुछ दो सौ किताबें पढ़ी और उन्होंने खुद का मोमेंटम investing स्ट्रैटेजी बनाया। सो, आज हम इस वीडियो में Nicolas Darvas की book How I Made two million in stock market के की लेसन्स और उनकी स्ट्रैटेजी के बारे में बात करेंगे। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि आपको Finance से रिलेटेड और बुक समरी वीडियोस मिलती रहे। Lesson number one, ride the wave of strong trends and rising volumes. Stock market एक इंफॉर्मेशन इनएफिशिएंट market है, जिसका मतलब है market में कुछ ऐसे पार्टिसिपेंट्स हैं जिनके पास आपसे काफ़ी कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन उस स्टॉक के बारे में हो सकती है। ऐसे टाइम पे आप भी उस स्टॉक को बाय कर सकते हो जब उस स्टॉक का प्राइस उसके वॉल्यूम के साथ बढ़ते जा रहा है। Mister Darvas techno fundamental theory के बारे में बात करते हैं। वो कहते हैं आपको एक स्टॉक खरीदना चाहिए जब उसका प्राइस और वॉल्यूम साथ में ग्रो कर रहे हो और उसके साथ ही उसके फंडामेंटल्स जैसे उसके अर्निंग्स में भी ग्रोथ दिख रही हो। मिस्टर Darvas हमें एनकरेज करते हैं कि हम buy low and sell high के कॉन्सेप्ट को छोड़ के buy high and sell higher के माइंडसेट में जाए। Lesson number two, let your winners run and cut your losers short. काफ़ी रिटेल इन्वेस्टर्स हैं जो अपने stocks काफ़ी कम प्रॉफिट में बेच देते हैं और वो ही इन्वेस्टर्स जब उनके स्टॉक का प्राइस टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट नीचे दिखाता है वो स्टॉक को बेचते नहीं हैं। जबकि मिस्टर Darvas कहते हैं कोई भी स्टॉक खरीदने से पहले आपको अपना स्टॉप लॉस डिफाइन करना चाहिए, क्योंकि वो ही एक चीज़ है जो आपके कंट्रोल में है। एक बार आपने अपना ट्रेड डाल दिया और अगर वो गलत निकला, आपको पता है कि आप कितने लॉस पे निकलने वाले हो, इसलिए आपको पता रहना चाहिए कि आप कितने अमाउंट का रिस्क लेने के लिए रेडी हो उस स्पेसिफिक ट्रेड के लिए। और अगर आप गलत निकले, स्टॉप लॉस हिट होके आप बाहर निकल सकते हो एक मिनिमम लॉस पे। सो, अगर आपका स्टॉक का प्राइस बढ़ते जा रहा है, आप उसके साथ ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ कर सकते हो जो आपके स्टॉक के प्राइस के साथ ही बढ़ते रहेगा और आप अपने प्रॉफिट्स ले सको। Nicolas Darvas ने Darvas boxtheory इन्वेंट की थी। वो बोलते हैं कि उन stocks को शॉर्टलिस्ट कीजिए जो अपने बावन वीक हाई या ऑल टाइम हाई बना रहे हो। फिर हम एक market करेक्शन का वेट करते हैं जहाँ स्टॉक का प्राइस तीन से चार ट्रेडिंग सेशंस में गिरते रहे और एक बार स्टॉक प्राइस बॉटम आउट कर दें, वो आपका स्टॉप लॉस रहेगा।
मिस्टर Darvas उस रेफरेंस को फ्लोर बुलाते हैं और ऑल टाइम हाई के रेंज को सीलिंग बुलाते हैं। फिर जब स्टॉक का प्राइस और उसका वॉल्यूम साथ में बढ़ते रहे और उसने अपना सीलिंग रेफरेंस पे ब्रेकआउट दे दिया, उस टाइम पे आपको वो स्टॉक बाय करना चाहिए।
Lesson number three, get rid of your darling stocks. आपको अपने stocks से इमोशनली अटैच नहीं रहना चाहिए। कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपको उस स्टॉक का सजेशन आपके दोस्त ने दिया हो, भाई ने दिया हो या फिर राकेश झुनझुनवाला ने दिया हो। आपको अपने स्टॉक से डिटैच रहना चाहिए। कभी भी आप डाउट में हो, आप उस स्टॉक को सेल कर दीजिए, क्योंकि एक बड़ा लॉस लेने से अच्छा है कि आप कम लॉस में निकल जाए। और अगर फ्यूचर में उस स्टॉक का प्राइस बढ़ते गया, आप उस स्टॉक में फिर से एंटर कर सकते हो। ये एक रूल आपको मेजर लॉसेस से बचा सकता है। Lesson number four, make a journal for your stocks. आप अपने stocks को बाय और सेल करने के रीजंस जर्नल कर सकते हो, जिससे आप अपना ट्रेडिंग स्टाइल समझ सको और अपने सेम मिस्टेक्स रिपीट ना करो। इससे आपका बहुत टाइम फ्यूचर में बच सकता है। ये है एक एग्जाम्पल अपने ट्रेडिंग जर्नल का। Lesson number five, be a lone wolf, stay detached. Nicholas Darvas कहते हैं कि आप जितना कम टाइम market में स्पेंड करोगे उतने आप ज़्यादा पैसे कमा सकते हो। मिस्टर Darvas एक प्रोफेशनल डांसर होने के कारण उन्हें दुनिया भर में डांस परफॉर्मेंसेस करने पड़ते थे और इसीलिए वो अपने स्टॉक प्राइसेस का एनालिसिस न्यूज़पेपर से देख के करते थे और अपने ब्रोकर को इंस्ट्रक्शंस देते थे। और ट्रेडिंग आवर्स में वो stocks को देखते भी नहीं थे, वो बस अपने स्ट्रैटेजी को फॉलो करते गए और इसीलिए उन्होंने अपना थर्टी थाउजेंड डॉलर्स का investment टू मिलियन डॉलर्स में कन्वर्ट किया विद इन एटीन मंथ्स। अगर हम की लेसन्स देखें, point number one, ride the wave of strong trends and rising volumes. Point number two, let your winners run and cut your losers short. Point number three, get rid of your darlings. Point number four, make a trading journal. और point number five, be a lone wolf. अगर आपने इस बुक समरी वीडियो से कोई एक चीज़ सीखी है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे और वीडियोस के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें।